गोपालगंज विधानसभा उपचुनाव में अब कुछ ही दिन बचे हैं। यही कारण है कि चुनाव प्रचार के लिए स्टार प्रचारक मैदान में कूद पड़े हैं। आरजेडी के चुनाव प्रचार की कमान अब स्वयं डिप्टी सीएम tejashwi yadaw ने संभाल ली है। तेजस्वी को गोपालगंज में बीजेपी से ज्यादा अपने मामा साधु यादव से परेशानी है। यही कारण है कि शुक्रवार को चुनाव प्रचार के दौरान tejashwi yadaw ने बीजेपी से ज्यादा अपने मामा साधु यादव और उनकी पत्नी इंदिरा यादव पर बिना नाम लिए तंज कसा। दरअसल उन्हें पता है कि उनकी मामी चुनाव के जीत और हार में एक महत्वपूर्ण कड़ी है। चुनावी मैदान में रहने से आरजेडी को नुकसान और बीजेपी को लाभ होगा। यही कारण है कि उन्होंने अपने मामी को बीजेपी के बी टीम का प्रत्याशी बताया। वे यहाँ ही नहीं रुके, उन्होंने अपने वोटरों से यहाँ तक कह डाला कि ऐसे लोगों से ज्यादा सतर्क रहने की जरूरत है, क्योंकि भाजपा की बी टीम चुनाव जीतने के लिए नहीं लेकिन आरजेडी का वोट काटने के लिए चुनाव लड़ रही है, ताकि बीजेपी यहां से चुनाव जीत जाए। बताते चलें कि गोपालगंज में डिप्टी सीएम tejashwi yadaw की मामी और पूर्व सांसद अनिरुद्ध प्रसाद उर्फ साधु यादव, पत्नी इंदिरा यादव बसपा से चुनाव लड़ रही हैं। पिछली बार यानी कि 2020 में बसपा से साधु यादव चुनाव लड़े थे और उन्होंने भाजपा को कड़ी टक्कर देते हुए दूसरा स्थान पाया था। तब महागठबंधन के प्रत्याशी रहे आसिफ गफूर को महज 36,000 वोट मिले थे और वो तीसरे नंबर के प्रत्याशी थे। राजनीतिक पंडित का कहना है कि tejashwi yadaw को डर है कि उनकी मामी इंदिरा यादव वोट काटकर कहीं भाजपा को फायदा ना पहुंचा दे। tejashwi yadaw के मामा साधु यादव गोपालगंज में सांसद और विधायक रह चुके हैं। उनका जिले के यादव समुदाय में खास पकड़ है। वहीं tejashwi yadaw की मामी और बसपा प्रत्याशी इंदिरा यादव भांजे को आशीर्वाद देने की बजाय जीजा लालू प्रसाद यादव और दीदी राबड़ी देवी से ही आशीर्वाद लेने की बात कह रही हैं।
हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब और Facebook page को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।